हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है CivilPlusIt Techno। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जोजिला टनल की विशेषताओं के बारे में। इसकी काफ़ी विशेषताएं हैं, लेकिन इनमें से मैंने आज मेनली सात ऐसी विशेषताएं ली हैं जो कि इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। इसमें जो पहली विशेषता और फीचर है वो है इस प्रोजेक्ट का कंप्लीट होने का टारगेट पाँच साल का है। हालांकि यहाँ पर इस टनल का काम हो रहा है, वहाँ का जो इलाका और जो टेरन है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट है और सर्दियों में यहाँ का तापमान माइनस पैंतालीस डिग्री तक गिर जाता है। इसके बावजूद भी इस प्रोजेक्ट को तय लक्ष्य तक कंप्लीट किया जाएगा। इसका जो लक्ष्य डिसाइड किया गया है, हमारा जो दूसरा पॉइंट है, इस प्रोजेक्ट का जो लक्ष्य डिसाइड किया गया है वो है यहाँ पे चौदह दशमलव दो kilometre two lane bi directional single tube tunnel के साथ साथ चौदह किलोमीटर चौदह दशमलव दो किलोमीटर लंबी इग्रेस टनल बनाने का है, जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। इस टनल के वेस्टर्न पोर्टल पर बलटाल है जिसकी तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई है, जो कि सिर्फ 400 मीटर नीचे है। यहाँ पर जो पहले से नेशनल हाईवे स्थित है उसके एलिवेशन से। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी कंस्ट्रक्शन वर्क चालू रखना कितना कठिन है। इस टनल से 15 किलोमीटर की दूरी पर सनमार्ग है और ईस्टर्न पोर्टल पर जोजिला टनल के बाद मीना मार्ग से द्रास कारगिल का एंड होता है। तो जो ये टनल तो जो ये टनल बनाई गई है ये इन ईस्टर्न, वेस्टर्न और द्रास कारगिल के बीच में है, जो कि जोजिला पास से होके गुजरती है। इसकी जो तीसरी विशेषता है वो है इस टनल की प्लानिंग एक स्मार्ट टनल की तरह की गई है, जिसमें सभी प्रकार के लेटेस्ट सेफ्टी फीचर्स का प्रयोग किया गया है, जैसे कि पूरी तरह ट्रांसवर्स वेंटिलेशन सिस्टम, बिजली का पूरी सप्लाई हमेशा 24 घंटे रहना, इमरजेंसी लाइटिंग, सीसीटीवी मॉनिटरिंग। इसमें काफ़ी तरह के साइन और सिंबल का भी प्रयोग किया गया है। इसके अलावा इसमें ट्रैफिक लॉगिंग इक्विपमेंट्स और एक टनल रोड रेडियो सिस्टम का भी प्रयोग किया गया है और लगाया गया है।
इसका जो चौथा बेनिफिट है या जो चौथा इसका फीचर है वो है इसमें इसमें जो सुरक्षा के इंतज़ाम किए गए हैं उनमें emergency telephones, fire fighting cabinets जो कि हर 125 मीटर के बाद दिए गए हैं। इसके अलावा हर 250 मीटर के बाद पेडेस्ट्रियन क्रॉस पैसेजेस भी लगाए गए हैं। इसमें हर 750 मीटर के बाद मोटरेबल क्रॉस पैसेजेस और ले बाय भी दिए गए हैं, जिससे कि गाड़ियों को डायरेक्शन चेंज करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। इसका जो पांचवा फीचर है वो है इस प्रोजेक्ट की सिविल कंस्ट्रक्शन जो कॉस्ट है वो 4900 करोड़ रुपीस है और जो टोटल कैपिटल कैपिटल कॉस्ट है इस प्रोजेक्ट की वो है 6800 करोड़ रुपीस, जिसमें कॉस्ट ऑफ लैंड, रीसेटलमेंट और रिहेबिलिटेशन, इसके अलावा pre construction activities as well as the maintenance और operation cost of the tunnel चार साल के लिए ये सब आती हैं। इसका सिक्स्थ फीचर और विशेषता जो है, इस टनल के निर्माण से जो रास्ता पहले सर्दियों में बंद हो जाता था, इस टनल के निर्माण से पहले जो रास्ते बंद हो जाते थे अब वो पूरा साल खुलेंगे, जिससे कि डिफेंस सर्विसेज में काफ़ी इजाफा होगा और गुड्स की सप्लाई भी काफ़ी आसानी से हो सकेगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो भी डिफेंस से रिलेटेड चीज़ें थी या जो भी हमारे सोल्जर्स को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं हो पाती थी, क्योंकि विंटर्स में यहाँ पे बर्फ़बारी काफ़ी ज़्यादा होती थी और माइनस पैंतालीस डिग्री तक यहाँ का पारा गिर जाता था, जिसकी वजह से गुड्स की सप्लाई या फिर जो भी खाने की चीज़ें थी वो सप्लाई नहीं हो पाती थी, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत आती थी डिफेंस सर्विसेज में। तो उसमें काफ़ी इजाफा होगा और उससे उनको हर मतलब चौबीसों घंटे बारह महीने और तीन सौ पैंसठ दिन वो वहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे कि कोई इमरजेंसी के वक्त इतनी समस्या उत्पन्न नहीं होगी। यहाँ पे इसका अंतिम और लास्ट जो मैंने आपके लिए डिसाइड किया है, जो लिया है फीचर, वो है एक बार इस टनल के पूरा होने से श्रीनगर और लद्दाख का ये रास्ता पूरा साल खुल खुला रहेगा, जिससे कि श्रीनगर और लद्दाख के बीच की यात्रा का समय तीन घंटे से घटकर डेढ़ घंटा रह जाएगा। ये सब विशेषताएं हैं इस प्रोजेक्ट की, जिससे कि ये जो प्रोजेक्ट है, जो जोजिला टनल है, वो एशिया की सबसे हाईएस्ट एल्टीट्यूड पे बनाने वाली पहली टनल होगी और लेंथ वाइज भी ये एशिया की और इंडिया की सबसे लंबी टनल होगी। तो होपफुली दोस्तों आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई हो और इसी तरह की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए। जय हिंद।